तो गुट मॉनिंग और कैसे हैं आप लोग चलिए शुरू करते हैं आज के दिन की शुरुवात अभी टाइम हो रहा है पांट उसके पच्पन मिनट हम अपने टाइम से सिफ एक धंटा पच्पन मिनट लेट है और अपनी लिए हिमालियन काफी गंदी हो रखी है और एक करते हैं और मिलते हैं रास्ते हैं अब बाइसाब इदर तो बारिश होई है और तो बारिश होई है रोडों पे अच्छा खासा पानी है तो अभी अपनी न्यू हिमालियन चल चुकी है 1057 किलोमीटर और चलते हैं सफर का मजा लेते हैं एक चीज़ तो अच्छा हुआ कि मौसम थोड़ा बिगला और थोड़ा ठीक है ज्यादा बदलब गर्मी नहीं मिलेगी तो अगर बारिश ना मिले तो ज्यादा प्रहतर होगा तो अभी का सीन यह है कि बज़ गए च्छे बचके हटी नाइन मिनट और घर से तकरीबन 40 किलोमेटर आएक आ गये हैं मन था चाय पीने का पहला प्रेक लिए यहां पर एक दुकान डाबा जैसा को दिखा तो यहां पर दिखा कुछ डाबा जैसा रुके लेकिन ठा नहीं कुछ तो सोचते हैं वगले 50 किलोमेटर बाद के रुकते हैं तो फिलाल सीन यह है अभी कहा एप मुचूस्ऽ क्या चालिए क्या आथ कुछ, क्या जज्यों वख दुक्वर टुकators्ट अख़ाँ जुड़ाँ कर दो दो चुन अभी कुछ ऐसा है कि पहुच गया है बरेडी टोल और अच्छी खीची गाड़ी तकरीबन कि दो सो प्लस किलो मीटर के आसपास चल चुके हैं हाँ दो सो प्लस चल गया है दस बचके टॉन्टी सैवन मिनिट हो रहा है च्छत्य दिग्री टंप्रेचर हो गया भाई साब गर्मी तो इसक्तम पाड़ू हो गए लेकिन एक महरबानी है उपर वाले की जो है धूप नहीं ह है जो चलते हैं फिर आप आगे की तरह सफर करते हैं कॉंटिन्यूंग अगर आना है विकेंड में तो देख लो यह जाम गंजरम पांच किलो मीटर लंबा है फांच किलो मिटर से यह जाम ही जाम चल रहा है यह जाने वालों की लाईन और पीछे इतनी लाइन है आने वालों कि यह जी के हिंद में आत्मत्या करनी हो तो आओ यह ने निताल कि देख रहा हो जाम खतम होने का नाम नहीं ले रहा कि अब भाई का यह ट्राफिक तो यह नहीं खतम होगा कि अरहा गकी भुणे खर शीया करना कर भाजय कर दोम्हुट का यह बाल तो फाइनल्री यहां से नैनीताल रह गया सिफ तीन किलो मीटर चलिए मिलते है नैनीताल में और पाकी सफर बहुत अच्छा था जो व्यू और जाम मिला वो बहुत भेंग खरण है वीπαँ बहुत बहुत भेंग कर所以呢 उभी का सीन फिल हाल यह है और चलिए पहुँच गए नैनिताल इस व्लोग को यहीं पर करते हैं अच्छा लगे तो प्लीज लाइक सुबस्ट्राइब करिए और मिलते हैं कल एक नए व्लोग में नैनिताल से जागेश्वर धाम का जो व्लोग है वो पहतरीन होने वाला है तिल बाब बाइ, वके टेक्या